इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरण के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ बिल्कुल चक्तमा खा गए हैं वहाँ रण्रेक बढ़ानी की कोशिश में बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहाँ यह शॉट खेलने की लगता है अपनी एकाप के दखो बैठे उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका चलिए देखते हैं कि अगली गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ मानो ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रीजी में कहते हैं फॉर्म उफिस लाइफ वह क्या बात है ये एक ऐसे बल्ले बाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे गेन को जाने दिया स्लिप्स लगा दिये हैं यहां इनकी बाहर निकलती हुई गेन से तो बजके ही रहे बल्ले बाज पूरी तरह मिस किया वहां परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां पावर प्ले की समापती और अब फिल्डिंग टीम दो से अधिक फिल्डर्स को सर्कल के बाहर रख सकते हैं लाइन और लेंग्ट मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते यह बहुत ही बढ़िया सिक्स फिल्डिंग में परिवर्थन तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंट कहां मारेंगे और ये स्टंप बाहर निकलने की कोशिश थी यहां बल्ले बास की और बहुत ही अच्छी स्टंपिंग बहुत ही निराश लग रहे हैं बल्ले बास अपनी पहली गेंगी तैयारी करते हुए बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए बल्ले बास की आँखे तो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेंग बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में हैं बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे हुआ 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 है